नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। E P S ninety five pensioners 8 अगस्त को दिल्ली के रामलीला मैदान में भरेंगे हुकार, यानी कि E P S ninety five pension धारक 8 अगस्त को दिल्ली रामलीला मैदान से रास्ता रोको आंदोलन करने जा रहे हैं। E P S 95 pensioners की एक बैठक नेहरू गार्डन में यहाँ पर हुई। राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत के नेतृत्व में 8 अगस्त को दिल्ली के रामलीला मैदान में देश के 27 राज्यों से E P S 95 pensioners प्रदर्शन यहां पर करेंगे। और साथ ही उन्होंने यहां पर कहा कि केंद्र सरकार को चार सूत्रीय मांगों के शीघ्र समाधान के लिए अपील की जाएगी। चार सालों से बुल्ढाना महाराष्ट्र में चल रहे क्रमिक अनशन के साथ दिल्ली में भी अनिश्चितकालीन अनशन का निर्णय लिया गया है। उपाध्यक्ष अशोक जैन, सत्यनारायण सेन, सुधीर मेहता, चंदमल जायसवाल, गोपाल चावला आदि सैकड़ों ईपीएस 95 पेंशन धारक इस बैठक में यहां पर शामिल हुए। इसी खबर को कई सारे समाचार पत्रों ने अपनी सुर्खियों के साथ यहां पर प्रकाशित किया और कहा कि ईपीएस 95 पेंशन धारकों की इस बैठक में बड़ा निर्णय लिया गया है और अपनी मांगों को लेकर ईपीएस 95 पेंशन धारक 8 अगस्त को दिल्ली में रामलीला मैदान से अपने आंदोलन की शुरुआत करेंगे और दिल्ली में रास्ता रोको आंदोलन भी यहां पर करेंगे। I hope ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह से PF पेंशन सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे इस चैनल employee khabar को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा employee khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।